Hello, very good evening सबको, सबको बहुत बहुत गुड इवनिंग, गुड सबको गुड इवनिंग, सभी लोगों को गुड इवनिंग। जल्दी से जल्दी क्लास में ज्वाइन हो जाएँ, उसके बाद हम लोग अपनी क्लास आज की स्टार्ट करेंगे। आज हम लोगों को लाइफ में equations of motion जो हैं और हैं कौन कौन से सर, तो सर ये तो v is equal to U plus A T है, जिसे हम first equation of motion बोलते हैं। सेकंड है हमारा s is equal to U T plus half A T square, और थर्ड है हमारा v square is equal to U square plus two A S. ठीक है, ये तीन equation of motion हैं जिनको हमें पढ़ना है। ठीक है, इससे रिलेटेड एक वीडियो मैंने डाली थी, बट बच्चों की रिक्वेस्ट थी कि सर लाइव क्लास में इसको बताएँ, तो ठीक है सर, लाइव क्लास में आते हैं और यहाँ पे आप क्लास के दौरान जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही है उसको आप तुरंत के तुरंत पूछते रहेंगे और हम आपको बताते रहेंगे। क्लियर है? ओके, तो जल्दी से बता दें आप लोगों को सारी चीजें क्लियर दिख रही हैं कि नहीं दिख रही हैं, उसके बाद हम लोग स्टार्ट करें आज का ये सेशन। और ये सेशन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि equation of motion अगर आप नहीं जान रहे हैं, उसके बारे में आपको जानकारी नहीं है, इसको यूज करना आपको नहीं आता है, तो आप बहुत कुछ मिस करने वाले हैं। पूरे नाइन्थ में आप बहुत कुछ मिस करने वाले हैं। बात यहाँ पे केवल सीबीएसई बोर्ड की नहीं है, चाहे सीबीएसई बोर्ड हो, चाहे यूपी बोर्ड हो, चाहे आईसीएसई बोर्ड हो, सभी के सभी पूरे थ्रू आउट द ईयर परेशान रहेंगे अगर उनको equations of motion नहीं आ रहे हैं, ये तीनों इक्वेशन नहीं आ रहे हैं, इन तीनों इक्वेशन को यूज करना नहीं आ रहा है, तो हम बहुत दिक्कत फेस करेंगे, खासकर न्यूमेरिकल्स के लिए, खासकर न्यूमेरिकल्स के लिए। ठीक है, तो एक बार जल्दी से बता दें आप लोग कि, अ, विजिबिलिटी कैसी है, क्लियरिटी कैसी है। तो अगर सारी चीजें सही रहें और जल्दी से जल्दी वीडियो शेयर कर दीजिए। काफी दिन बाद हम लोग लाइव क्लास कर रहे हैं। Everything is okay.
जी जी, आज कुछ न्यूमेरिकल्स भी हम आपको बताएंगे इनसे रिलेटेड, कुछ छोटे न्यूमेरिकल्स। बाकी न्यूमेरिकल्स पे आपको सेपरेट वीडियो मिलेगी जिसमें हम लोग केवल प्योर न्यूमेरिकल की बात करेंगे। ओके, तो चलो आज का ये क्लास हम लोग चालू करते हैं। जल्दी से जल्दी वीडियो को शेयर कर दीजिए क्योंकि टाइम काफी बीत रहा है। तो पहला बच्चों, बैकग्राउंड एकदम अच्छे से है, विजिबल है सब कुछ, जल्दी एक बार बता दें आप लोग। परसों नो सर, ओके एक सेकेंड, बिल्कुल चेंज हो सकता है, कोई इशू नहीं है। ओह, ये तो बहुत ज्यादा गड़बड़ हो गया। ठीक है, first equation of motion, अभी सब कुछ सही है, जल्दी से बता दो, सब बढ़िया है? सर ब्लू कर दीजिए सर, ये विजिबल है। नो सर, ओके, ये एक बड़ी समस्या है भाई। अभी ठीक है, एकदम बढ़िया, ओके डन करते हैं, आगे बढ़ते हैं। चलो, तो equation of motion में सबसे first equation of motion जो है हमारा, उसको हम लोग बोलते हैं वेलोसिटी टाइम इक्वेशन। क्या बोलते हैं? Velocity time equation. बच्चों ध्यान देंगे आप लोग, विनय सर, हाँ चलो देखो, वेलोसिटी टाइम इक्वेशन खूब ध्यान से इसको समझें। वेलोसिटी टाइम इक्वेशन है क्या आपका? वो है v is equal to u plus a t। अब equation of motion को हम पढ़ें उससे पहले इसकी एक बेसिक कंडीशन है, इसकी कुछ जरूरत है जिसके बेस पे हम इसके बारे में कुछ बता सकते हैं। वो क्या है, वो ध्यान से सुनो। वो है कि फॉर equation of motion जो हम एक्सीलरेशन लेंगे वो हमारा यूनिफॉर्म होना चाहिए। वो क्या होना चाहिए? यूनिफॉर्म होना चाहिए, या इसी को आप कांस्टेंट भी कह सकते हैं।
तो अगर बॉडी यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से मूव कर रही हो या कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रही हो, इसका मतलब है कि अब हम equation of motion अप्लाई कर सकते हैं। यानी इस बात को हमें ध्यान में रखना चाहिए और ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जी सर, एकदम बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए बात। चलिए, यानी अगर मोशन, चलो ध्यान से देख लो, नोट करके इस पॉइंट को नोट करें, सब लोग लिखें कि अगर यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन हो, कैसा मोशन हो? यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, इसको क्या बोलते हैं? यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन हो रहा हो, उस कंडीशन में हम equation of motion को अप्लाई कर सकते हैं। अपनी लैंग्वेज में लिख लेंगे सब लोग। यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन हो रहा हो, उस कंडीशन में हम equations of motion को अप्लाई कर सकते हैं। डन है बात? ओके सर, एकदम डन है। ठीक है, आगे बढ़े। जी सर, आगे बढ़ सकते हैं। चलिए, तो इसके लिए कंडीशन क्या है? तो सबसे पहले हम कंडीशन समझ लेते हैं कि किस कंडीशन के लिए इक्वेशन डिराइव किया गया है। ओके, खूब ध्यान से समझिए, एक एक बात इसमें इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही न्यूमेरिकल में हमको ध्यान देना पड़ता है। मान लेते हैं एक ऑब्जेक्ट है, मास m है उसका, और उस ऑब्जेक्ट के पास इनिशियल वेलोसिटी है u। क्या है? इनिशियल वेलोसिटी है u, यानी u velocity से वो जा रहा है। मान लेते हैं ये पहले a पॉइंट पर था, इस पॉइंट पर इसके पास u velocity है, इनिशियल वेलोसिटी इसको मान लेते हैं, और t टाइम के बाद, कितने टाइम के बाद? T टाइम के बाद ये ऑब्जेक्ट A से चल करके B पर पहुंच गया, B पर पहुंच गया, और B पर पहुंचने पे इसकी फाइनल वेलोसिटी U से बदल करके V हो जाती है, यानी टाइम के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी चेंज हो रही है। इसका मतलब यहां पे एक्सेलरेशन होगा, और यहां पे जो हम एक्सेलरेशन लेंगे वो हम वेलोसिटी की डायरेक्शन में लेंगे। ध्यान देना इस खास बात, इस equation of motion में v is equal to u plus a t में जो हमारे वेलोसिटी की डायरेक्शन है वही हमारे एक्सेलरेशन की डायरेक्शन है। नोट करके पॉइंट ऐसे लिख लेना, क्लियर है? चलो, तो इसमें देखो एक्सेलरेशन इस तरफ है, वेलोसिटी भी इस तरफ है, क्लियर है? बात समझ में आई? तो सर ये पॉजिटिव एक्सेलरेशन का साइन है, पढ़ा था हम लोगों ने, पढ़ा था कि नहीं? ओके, देखो ध्यान से, initial velocity u, final velocity v, acceleration a, time t। तो सर हमको पता है, हमको पता है कि अगर हम एक्सेलरेशन के लिए लिखें कि एक्सेलरेशन क्या होगा, तो आप कहेंगे sir acceleration change in velocity होगा अपॉन में टाइम टेकन।
क्या बात सही है सर? एकदम बात सही है, यही होगा। एक्सेलरेशन क्या होगा? चेंज इन वेलोसिटी अपॉन में टाइम टेकन। आइए लिखते हैं चेंज इन वेलोसिटी क्या है। देखिए एक्सेलरेशन को हम लोग डिनोट करते हैं ए से। चेंज इन वेलोसिटी का मतलब होता है final velocity minus initial velocity, final velocity minus initial velocity upon में टाइम टेकन। जल्दी जल्दी वीडियो को शेयर करते रहिए, जितनी जल्दी आप लोग वीडियो शेयर करेंगे उतनी जल्दी जल्दी न्यूमेरिकल यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। सही बात है कि नहीं? उतनी जल्दी हम लोग डेरिवेशन करेंगे। क्या तय रही बात? जी सर एकदम तय रही। आई होप आप लोग कर भी रहे होंगे। चलो एम ऑब्जेक्ट है, फाइनल वेलोसिटी कितनी है बी पर भाई? वी है। इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है सर? ए है, तो इनिशियल की जगह पे ए लिख देंगे। टाइम टेकन कितना लिया है सर? ए लिया है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, टी इधर आ जाएगा तो हो जाएगा A T is equal to V minus U. तो कहीं कहीं पे आपको इस तरीके का ही लिखा हुआ मिल सकता है कि v minus u is equal to A T is the first equation of motion. तो कोई दिक्कत नहीं, घबराना नहीं, ये भी एक फॉर्म है। इसमें बस करना क्या है, माइनस को इस तरफ भेज देंगे, माइनस यू को इस तरफ भेज देंगे। देखो इस माइनस यू को अगर हम इस तरफ भेज देंगे तो ये प्लस यू हो जाएगा, तो बस उतना ही करना है। ए टी माइनस यू इधर आएगा तो plus u is equal to v, इसी को हम ऐसे लिख सकते हैं v is equal to u plus A T, और ये मिल गया हमारा first equation of motion. क्या बात ठीक है, डन समझा जाए। जल्दी से एक बार इसमें हट जा रहा हूं, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, देख लीजिए इसमें क्या दिक्कत है, और जल्दी जल्दी वीडियो शेयर करिए, मजा नहीं आ रहा है ऐसे। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। ये first equation of motion रहा हमारा। क्या बात डन है? एकदम सर डन है। यहां से दो चीज आप सीखिए, आपको पता क्या चला, v is equal to u plus a t. अब खूब ध्यान से देखो, इसको अगर इधर ला दो तो v minus u is equal to क्या निकल गया, ए टी। क्लियर है? चलो ध्यान से देखो, इस v minus u को हम लोग बोलेंगे चेंज इन वेलोसिटी। क्या बोलेंगे? Change in velocity. तो चेंज इन वेलोसिटी किसके बराबर हुआ? एक्सेलरेशन इनटू टाइम के। तो अगर आपसे बोला जाए किसी भी क्वेश्चन में कि a body is going with acceleration of 5 metre per second square for 30 second, for 30 second what will be the change in velocity, then you have to multiply 5 with 30। आपको 30 और 5 का क्या कर देना चाहिए, मल्टीप्लाई कर देना चाहिए, क्योंकि v माइनस यू आपका a और t के बराबर है। V माइनस यू क्या बता रहा है, v माइनस यू हमारा चेंज इन वेलोसिटी बता रहा है। क्या बता रहा है, चेंज इन वेलोसिटी बता रहा है। तो आपको करना क्या है, a और t का प्रोडक्ट निकाल देना, यानी a कितना दिया है 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, कितने सेकंड के लिए, 30 सेकंड के लिए, 30 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा 150 मीटर पर सेकंड, और ये आ गई आपकी चेंज इन वेलोसिटी। किसको किसको बात समझ में आई जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं, जल्दी से बताएं, कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं देख रहा हूं, जल्दी से। शुभ केसरवानी जल्दी बताएं। सृष्टि बेटे change in velocity is equal to acceleration आप बोल रही हैं, ये गलत बात है। चेंज इन वेलोसिटी की जो रेट होगी वो एक्सेलरेशन है। किस रेट से वेलोसिटी में चेंज आ रहा है, rate of change in velocity आपकी एक्सेलरेशन होगी, न कि change in velocity. Change in velocity जो होगी वो एक्सेलरेशन इनटू टाइम के बराबर होगी, ये बात आप याद रखेंगे। ओके, जल्दी जल्दी, क्या बात ठीक है सर? एकदम ठीक है। एक क्वेश्चन इस पे और बोल दीजिए। जी सर बोल देते हैं, देखिए एक क्वेश्चन और बोल देते हैं। क्वेश्चन क्या है, if a body going with a velocity of velocity of 18 kilometre per hour for for 30 second, चलो for 30 second what will be the change in velocity. Change in velocity का मतलब del v. Change in velocity को शो करने का क्या नोटेशन होता है, डेल वी होता है, डेल वी से इसको डिनोट करते हैं। ओके, तो ये डेल वी कितना होगा, तो सर हमारा जो डेल वी होता है ये एक्सेलरेशन इनटू टाइम होता है। वो क्या होता है, एक्सेलरेशन इनटू टाइम। एक्सेलरेशन की वैल्यू रखें, टाइम की वैल्यू रखें, हमारा आंसर आ जाएगा। तो सर गिवन है, गिवन है एक्सेलरेशन इज इक्वल टू, एक सेकंड, एक सेकंड, बहुत कठिन हो जाएगा आपके लिए, ये इतना मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो acceleration is equal to 18 metre per second square, ठीक है। वो किलोमीटर पर आवर स्क्वायर में लिखते तो कन्वर्ट करने में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता, मैंने बस आसानी से लिया है जिससे कि आपको बस ये फॉर्मूला यूज करना आ जाए। तो सर ये गिवन है, वैल्यू पुट कर दीजिए, वैल्यू कितना रखेंगे 18 इंटू थर्टी, ये आपके आ गया 540 मीटर पर सेकेंड, यानी जो वेलोसिटी में चेंज आया होगा वो कुछ इतना होगा। क्या बात समझ में आया? जल्दी जल्दी बताएं, एक लाइन में ये आंसर आना चाहिए। सीधा एक्सेलरेशन टाइम का प्रोडक्ट निकालेंगे, आंसर आ जाएगा। इसका मतलब कोई क्लास 8 में भी पढ़ने वाला लड़का ये बड़ी आसानी से कर सकता है।
एटीन थ्री जा फोर फाइव, फिफ्टी फोर होता है, तो जीरो लगा दो भाई इसमें। जी जी शुभ केसरवानी, एकदम सही पूछा आपने, और आपने एकदम सही बोला है कि acceleration constant in all equation of motion, एकदम सही बात है। चाहे हम v is equal to u plus a t की बात करें, first equation of motion की बात करें, चाहे second equation of motion की बात करें, चाहे third equation of motion की बात करें, तीन के तीनों तभी पॉसिबल हैं जब आपका मोशन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन हो, उसी केस में ये तीन के तीनों अप्लीकेबल हैं। ठीक है, इसका मतलब इन तीन के तीनों में एक्सेलरेशन आपका कांस्टेंट होगा, एक्सेलरेशन वेरिएबल नहीं होगा। क्या बात ठीक है? ओके सर, एकदम समझ में आ रहा है और कमेंट आपका हमें पढ़ने में आ रहा है और बहुत अच्छा आ रहा है, वेरी गुड। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं second equation of motion की। नहीं नहीं, first equation of motion की ही अभी। देखो v is equal to u plus a t, क्या है? V is equal to u plus a t दिया है। अगर मैं आपसे बोलूं if a body, if a body start, if a body start, या कहीं पे भी किसी क्वेश्चन में ये चीज आ जाए कि बॉडी स्टार्ट हो रही है, बॉडी बस अब चलने वाली है, ठीक है, तो खूब ध्यान से देखो, अब इस चीज को समझो, इसी चीज को मैं अब घुमा के बोल रहा हूं, देखो कैसे। मैंने कहा कि sir body is at rest initially, initially body was at rest, body कैसी थी? रेस्ट में थी। ये बॉडी इस पॉइंट पर रेस्ट में थी और कुछ देर बाद इसके पास v velocity आ जाती है, कुछ देर बाद इसके पास v velocity आ जाती है और ये a acceleration से चला है t time के लिए, तो इसकी फाइनल वेलोसिटी कितनी होगी? तो सर आप कहेंगे फाइनल वेलोसिटी कितनी होगी? Sir initially body was at rest, then initial velocity of the body कितनी होनी चाहिए? जीरो होनी चाहिए। तो वैल्यू पुट करेंगे v is equal to u plus a t, then आपको मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा sir? v is equal to u तो हमारा जीरो है, जीरो रख दीजिए, a t यानी v is equal to a t। तो याद रखना अगर किसी बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, यहां से सोच लो, दिमाग एकदम दिमाग बिठा के रखना ये बात, अगर किसी बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो v is equal to a t आएगा। क्या आएगा? A t आएगा। क्लियर? ये बात एकदम दिमाग में बिठा के रखना। क्लियर? कोई डाउट किसी को जल्दी से पूछो, कोई डाउट किसी को हो तो जल्दी से पूछो।
क्लियर है? ओके, चलो, आई होप आपको कोई डाउट नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, डन। चलिए, तो हमको यहां से रिजल्ट मिला कि if initial velocity of the body is zero, इसका मतलब बॉडी अगर रेस्ट में है तो v is equal to क्या मिलेगा, ए टी, या a is equal to क्या मिलेगा, v by t। खूब ध्यान से समझ लो। Acceleration is equal to velocity upon में टाइम हम उस कंडीशन में लिखेंगे जब हमारी इनिशियल वेलोसिटी जीरो रहेगी। क्या रहेगी? इनिशियल वेलोसिटी जीरो रहेगी। क्या बात क्लियर है? जल्दी जल्दी बताएं, क्या बात क्लियर है? जल्दी जल्दी बताएं और जल्दी से वीडियो शेयर कर दो भाई। आप लोग वीडियो शेयर नहीं करते हैं, ये बहुत गलत बात है। सबके स्टेटस पे वीडियो दिखना चाहिए। <laughs> ठीक है, डन, आगे बढ़ते हैं। इतना क्लियर है ना? ओके सर, बॉडी पहले चल रही थी, देखो दूसरा केस, दूसरा केस क्या है सर? बॉडी इनिशियली चल रही थी, उसके पास कुछ इनिशियल वेलोसिटी थी, कुछ देर बाद चलने पर ए एक्सेलरेशन से चली टी टाइम तक और वो बॉडी रेस्ट में आ गई। किसमें आ गई? रेस्ट में आ गई। रेस्ट में आ गई तो इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या हो गई सर? इसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गई, यानी v जीरो हो गया। तो अगर बोला जाए कि बॉडी पे ब्रेक लगाया गया और फाइनली वो रेस्ट में आ गई, तो आप क्या कहेंगे सर? कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, v जीरो कर देंगे तो v is equal to u plus A T लिखेंगे और आप v की वैल्यू क्या रखेंगे, जीरो रख देंगे और u प्लस ए टी करेंगे। तो इस बार इसको इस तरफ लाइए, minus u is equal to A T, t is equal to हो जाएगा माइनस यू अपॉन में a। क्या बात सही है? लेकिन t कौन निकालता है? A निकालेंगे हम, माइनस यू बाई टी। बात सही है? तो ये दोनों रिजल्ट आप याद रखेंगे। कभी-कभी किसी क्वेश्चन में डायरेक्ट हमको मिल जाता है, तो अगर इनिशियल वेलोसिटी अपॉन में टाइम दिया है विद माइनस साइन, इसका मतलब है फाइनल वेलोसिटी हमारे जीरो है, और a is equal to final velocity upon में टाइम दिया है, इसका मतलब इनिशियल वेलोसिटी हमारी जीरो है, उसको हमें सोचना ही नहीं है। इसका मतलब बॉडी हमारी रेस्ट में से चली थी और कुछ वेलोसिटी अटेंड की, इसका मतलब यह है कि बॉडी के पास कुछ वेलोसिटी थी और इसने रेस्ट को अटेंड किया। क्या बात सही है? जल्दी से बताएं, क्या बात ठीक है? जल्दी जल्दी।
Very good, good evening Arjun, सबको गुड इवनिंग। जल्दी से, हाँ हाँ एकदम डन, आगे बढ़ते हैं। चलिए अब मान लीजिए अगर हमको ये पता है कि सर v is equal to हमारा u प्लस ए टी होता है, ये हमको पता है, तो सर अगर ये हमको पता है तो हम क्या कर सकते हैं। सपोज आपको दिया है किसी क्वेश्चन में, किसी क्वेश्चन में आपको दे दिया v is equal to something, uh, 10 मान लेते हैं, 10, और u आपका रेस्ट में था, u आपका रेस्ट में था बॉडी, तो इतनी वेलोसिटी उसकी थी, एक्सिलरेशन समथिंग दे दिया या एक्सेलरेशन दे दिया समथिंग 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का, तो टाइम आपसे पूछ लेगा। कहने का मतलब क्या है, इसमें चार अननोन क्वांटिटी है, v, u, a, t, final velocity, initial velocity, acceleration, time. इस चार में से अगर तीन कोई अननोन है, तीन नोन है, एक अननोन है, तो हम उस अननोन को बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। पहली चीज ये दिमाग में रखिएगा। दूसरी बात, सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये होता है सर हम कौन सा इक्वेशन कब इस्तेमाल करेंगे, पहला कब यूज करें, दूसरा कब यूज करें, तीसरा कब यूज करें, क्लियर? तो ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है, तो आप याद रखेंगे। इसको हम लोग इस तरह भी लिखे थे, कैसे, v को u को इस तरफ लाए थे तो v minus u is equal to A T. ये चेंज इन वेलोसिटी और टाइम के बीच रिलेशन बताता है, इसीलिए इसको हम लोग वेलोसिटी टाइम इक्वेशन बोलते हैं। बच्चे बहुत जरूरी बात है, ये इक्वेशन का नाम इसीलिए इसका नहीं पड़ा है, कुछ बात है इसमें तभी पड़ा है। और बात क्या है, वेलोसिटी टाइम इक्वेशन बोला जा रहा है, यानी कभी भी आपको वेलोसिटी निकालनी हो या टाइम निकालना, चलो वेलोसिटी निकालनी हो और टाइम दिया है, इसका मतलब हमें first equation of motion use करना चाहिए। अगर हमें वेलोसिटी पता करनी हो with the help of time, question में टाइम दिया गया है, इसका मतलब हमें first equation of motion लगाना चाहिए। क्या बात डन है? या टाइम पूछ रहा हो, वेलोसिटी दी हो, तो सर हमें first equation of motion use करना चाहिए। क्या बात ठीक है? जल्दी से बता दो।
जल्दी जल्दी आप लोग बताते रहेंगे तभी। Good evening Neeta, good evening बेटे। चलिए, और जल्दी से शेयर करते रहिए, जो भी सोशल मीडिया चलाता है, हालांकि सभी चलाते हैं, सभी लोग शेयर करें तुरंत, सही है कि नहीं? तब एनर्जी आएगी थोड़ी ज्यादा। हम्म, डन करते हैं बात और बढ़ते हैं second equation of motion की ओर। किसकी ओर बढ़ते हैं? Second equation of motion की ओर बढ़ते हैं। अब खूब अच्छे से सोचो, second equation of motion है क्या सर हमारा? ये है s is equal to U T plus half A T square. एक सेकेंड, ये क्या है? हाँ, U T plus half A T square. क्या बात ठीक है बच्चों? देखिए जल्दी बताइए, ये सब आप ही के लिए है, इसलिए जितनी जल्दी आपका आंसर आता रहेगा उतना ज्यादा मजा आएगा क्लास में। सही है? लाइव का मतलब यही है, अदरवाइज रिकॉर्डेड वीडियो दिया जाए। लाइव लेने का पर्पस यही है कि आपके साथ इंटरेक्शन हमारा बना रहे। सही बात है कि नहीं? एकदम। Sir second equation of motion, displacement एक तरफ है, एस का मतलब क्या है यहाँ पे? डिस्प्लेसमेंट है, याद रखेंगे। यस हमारा क्या है यहाँ पे? एस है हमारा डिस्प्लेसमेंट। एस क्या है? डिस्प्लेसमेंट। तो अब पूरे याद रखना, इस पूरे नाइन्थ में जब भी हम कहीं पे स्मॉल एस लिख रहे हैं तो आपके दिमाग में तुरंत क्लिक करना चाहिए, सर ये तो डिस्प्लेसमेंट है। वेरी गुड। चलिए, यू क्या है सर? यू तो इनिशियल वेलोसिटी है, आई बी। टी क्या है सर? टाइम टेकन है। सर ये तो पता है, आप बार-बार क्यों बता रहे हैं? इसलिए बताया जा रहा है कि ये दिमाग में आपके फिट हो जाए। ओके, ए क्या है सर? ये तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन है। सर ये बात भी पता थी, आप फिर से बता दिए सर, इसलिए बताया जा रहा है दिमाग में फिट हो जाए। आ जाओ, कंडीशन हम अपनी ले लेते हैं। कंडीशन वही पुरानी वाली है, बचपन वाली। ऑब्जेक्ट था एम मास का, इनिशियल वेलोसिटी u है ए पॉइंट पर, टी टाइम के बाद ये ए से चल के बी पर पहुंच गई ऑब्जेक्ट, और इस बी पर इसके पास फाइनल वेलोसिटी V आ गया, और ये गया कितने एक्सेलरेशन से सर? ये ए एक्सेलरेशन से गया। खूब ध्यान से देखो, इस वाले इक्वेशन में भी जो हमारा एक्सेलरेशन है वो किसकी डायरेक्शन में है? वेलोसिटी की डायरेक्शन में, यानी the direction of velocity and the direction of acceleration is is in the same direction. ठीक है, तो चाहे हम first equation of motion की बात करें, चाहे second equation of motion की बात करें, दोनों ही कंडीशन में the direction of acceleration should be in the direction of velocity. तो ये एक खास बात है इस डेरिवेशन को करने में कि हमें ये ध्यान देना पड़ेगा। जी सर, दे दिया ध्यान, कोई बात नहीं है। अब खूब ध्यान से समझो, ए से बी पर गया और एक्सेलरेशन से, तो टी टाइम में वेलोसिटी में चेंज आएगा, नो डाउट। अगर बॉडी के पास एक्सेलरेशन है तो there must be a change in velocity with respect to time. Time के साथ साथ वेलोसिटी में चेंज आएगा ही आएगा, तो आने दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो सर वेलोसिटी में चेंज आ रहा है तो एक काम करते हैं कि एवरेज वेलोसिटी निकाल लेते हैं। आइए निकालते हैं एवरेज वेलोसिटी। एवरेज वेलोसिटी का जो फॉर्मूला होता है सबको पता है, पता है? यस सर पता है। Initial velocity plus final velocity divided by two. इस एवरेज वेलोसिटी को हम लोग डिनोट करते हैं वी बार से, तो v bar is equal to है initial velocity plus final velocity divided by two. क्या बात ठीक है? अर्जुन कुमार, एक्सेलरेशन स्पीड, बेटे ये क्या है? जो बातें हैं आप स्पष्ट पूछें क्वेश्चन अच्छे से, ठीक है? जो भी क्वेश्चन हो आप पूछें, लेकिन एकदम स्पष्ट तरीके से पूछें जिससे हमें बताने में आसानी रहे। एक वर्ड आप लिख देंगे तो कैसे समझ में आएगा? अब समझ में नहीं आ रहा है कि आप पूछ रहे हैं कि बता रहे हैं, सही बात है कि नहीं? <laughs> आ जाओ, तो v bar is equal to निकल गया u plus v by two, इसको मान लिया हमने इक्वेशन फर्स्ट। क्या मान लिया? इक्वेशन फर्स्ट मान लिया। सर कुछ करना नहीं है आपको, बस सिंपल सा एक फॉर्मूला बताना है जो मैंने डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के टाइम भी आपको बताया था, वेलोसिटी टाइम के बारे में भी बताया था। क्या बताया था सर? कि डिस्प्लेसमेंट जो होता है, कौन? Displacement, shortest distance between two point, याद है ना? डिस्प्लेसमेंट क्या है? Shortest distance between two point. ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, याद है कि नहीं सर? याद है, आप लोग बहुत तेज आदमी हैं। तो डिस्प्लेसमेंट जो होता है सर वो तो एवरेज वेलोसिटी इनटू टाइम के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? Average velocity v bar, v bar into t, time taken के बराबर होता है। तो ठीक है सर, ए से बी तक जाने में भाई साहब ने एस डिस्टेंस कवर की, एक्स डिस्प्लेसमेंट कवर किया है, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया? एस।
V bar into T, ये मिल गया हमें डिस्प्लेसमेंट बराबर। अब खूब ध्यान से देखो, यहाँ पे इस second equation of motion में हमें कुछ s के बराबर ही वैल्यू चाहिए थी, तो सर हमें s तो मिल गया ये, यानी इस पूरे को सॉल्व करके कैसे भी हमें ut plus half A T square में कन्वर्ट कर देना है और हमारा इक्वेशन सॉल्व हो जाएगा। क्या बात डन है? क्या इतनी बातें क्लियर हैं? जल्दी बताएँ, जल्दी से आंसर दें। चलो जल्दी से बता दो, बोर्ड विजिबल है कि नहीं? एक बार जल्दी से एक बार क्लिक कर दो बात, बोर्ड विजिबल है कि नहीं? यस यस बोलिएगा केवल, जल्दी बताओ। और वीडियो शेयर करते रहें आप लोग। चलो ठीक ठीक ठीक, आओ। तो इस v बार इंटू टू को हमको कन्वर्ट कर देना है किसी तरीके से, किसी जुगाड़ के तरीके से, इसमें ut plus half A T square में। अब वो हम करेंगे, कैसे करेंगे सर देखते हैं। S is equal to v bar का फॉर्मूला क्या है, इक्वेशन फर्स्ट से v बार का जो फॉर्मूला है वो हमको मिला है कितना, u plus v by two. Then put the value of v bar here. तो v बार को क्या लिख सकते हैं, u plus v upon में टू, और ये ब्रैकेट लगाया इतना मस्त तरीके से, इंटू किया और t कर दिया। भाई v बार की जगह हमने लिख दिया, टाइम वैसे ही रखा है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे एक छोटा सा अरेंजमेंट, इस दो को इसके साथ ले लीजिए और इसको लिख लो v plus u into t by two, और ये हो गया s के बराबर। भाई जल्दी से बताओ, टू प्लस थ्री क्या होता है सर? फाइव होता है। और थ्री प्लस टू कितना होता है सर? फाइव होता है। तो इनकी प्लेस चेंज कर देने पे कोई मसला नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, वही किया है हमने। ग्रीन पे विजिबिलिटी ज्यादा अच्छी है सुफ, इस वजह से किया गया है। ओके बच्चों जल्दी बताएँ।
चलो ओके सर, गॉट इट। चलो ब्राइटनेस हमने कम कर दी भाई आपके कहने पे। ओके डन, तो कर दिया हमने सर। तो मिला क्या हमको? हमको मिल गया S is equal to U, sorry V plus U और इंटू टी बाई टू। अब जल्दी से इस चीज को देखो और सोचो सर इसमें ये v है और अपने second equation of motion में कहीं पे भी v नहीं है। इसका मतलब है इसको हमें एलिमिनेट करना पड़ेगा, इसको गायब करना पड़ेगा हमें। बिल्कुल सर गायब कर देते हैं। और गायब कहां से करेंगे? गायब करेंगे first equation of motion से, क्योंकि वही बेचारा हमें देता है v की वैल्यू कितनी, u प्लस ए टी देता है कि नहीं? वेरी गुड हर्ष, एकदम सही बताया आपने। देखिए तो s is equal to v की जगह पे अपने को कितना रख देना है, u रख देना है प्लस ए टी रख देना है, और ये u पहले से ही है और इंटू टी बाई टू पहले से जैसे था वैसे ही रख दिया है, कोई दिक्कत नहीं अपने को। अच्छा वेरी गुड। अब यहां पे हम देख रहे हैं u है और ये u है, तो ये u और ये u दोनों मिलके कितना हो गए, two u, two u A T, और ये ब्रैकेट के बाहर आ जाएगा अपना t बाई टू। कुछ लोग कह रहे हैं सर यहाँ नीचे लिखा था इतना अच्छे से आपने बगल में क्यों, मुझे ज्यादा अच्छा लग रहा था बगल में इसलिए बगल में कर दिया, कुछ ऐसा कारण नहीं है। <laughs> ठीक है, इसका एक बार इसमें मल्टीप्लाई और एक बार इसमें मल्टीप्लाई, खूब ध्यान से देखो, इस टी बाई टू का मल्टीप्लाई एक बार इसमें और इस टी बाई टू का मल्टीप्लाई एक बार इसमें करेंगे, तो कर दीजिए। तो sir two u into T by two plus A T into T by two, ये मिल गया एस के बराबर। तो जल्दी से बता दो क्या होगा सर, यहां तो बहुत तगड़ा काम होगा, इस दो से इस दो को हम कैंसिल आउट कर देंगे और यहां पे बच जाएगा यू टी। ये टी बाई टू है तो टी बाई टू में से वन बाई टू ऐसे पहले लिख लेते हैं, और ए टी इंटू टी कितना हो जाएगा, टी स्क्वायर हो जाएगा, तो टी स्क्वायर और ये लिख दिया हमने एस और तुरंत इसको बॉक्स में बंद करके हम लोग बढ़िया सा ताला ब्रांडेड वाला लगा देंगे और कहेंगे कि सर आज हमने second equation of motion prove करना सीख लिया। जी यही है। देखिए हमने इस चीज को, इस चीज को कैसे कन्वर्ट कर दिया u प्लस ए टी में, बस v बार की वैल्यू पुट की, v बार की वैल्यू हमने पुट की, उसके बाद जब यहां पे आया तो इस v को हमने एलिमिनेट किया u प्लस ए टी में और हमारा आंसर मिल गया। क्या बात सही है? जल्दी से एक बार आप स्क्रीन पे देखिए, मैं हटा दिया उसको, जल्दी से देखिए आप लोग स्क्रीन पे, और जिसको समझ में ना आया हो बताए। Gopal Pandey sir please class tenth का भी क्लास लीजिए, लिया करिए। बिल्कुल गोपाल बेटे, बहुत ही जल्द क्लास टेंथ की भी आ, क्लास ली जाएगी, डोंट वरी, ठीक है, बिल्कुल परेशान आप ना हो। बेटे समझ में आया सबको? जल्दी से बताएं, क्या second equation of motion में अब किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बोल दे जल्दी से। Second equation of motion में किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो जल्दी से बोल दे। चलो फिर बढ़ते हैं आगे की ओर। सही बात है कि नहीं? वेरी गुड, ओके। तो सर ये second equation of motion मिल गया। अब सर इसके बारे में थोड़ा सा कुछ बताएं, तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा कुछ देख ही लेते हैं। कुछ बहुत खास बात नहीं है, छोटी-छोटी बातें हैं, उसको हम लोग थोड़ा सा देख लेंगे तो न्यूमेरिकल के वक्त अपना थोड़ा सा काम आसान हो जाएगा। U T plus half A T square. जल्दी से बताओ, अगर बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, अगर बॉडी की इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो इक्वेशन हमारा कैसा मिलेगा? इक्वेशन सर मिलेगा S is equal to is equal to U तो जीरो हो जाएगा ना भाई, तो ये तो जीरो हो गया, हाफ ए टी स्क्वायर, तो S is equal to half A T square. अच्छा क्या बात ठीक है, जल्दी से बताओ क्या ये सही है? जल्दी क्विक, जल्दी बताएं।
वाह, वेरी गुड, बहुत लोगों ने बहुत अच्छा अच्छा आंसर दिया है। जल्दी से देखिए, अब आपको यहां पे एक ऐसे नोट लिखना है। क्या लिखना है? एन ओ टी ई। ये 2000 वाला नोट होना चाहिए, सही बात है कि नहीं? यस सर, सही बात है। आओ, करना यह है, इस टू का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, तो जब मल्टीप्लिकेशन करेंगे एस के साथ तो ये टू एस हो जाएगा, two S is equal to A T square हो जाएगा। और यहां से अगर ए की वैल्यू आप निकालोगे तो ए इज इक्वल टू हो जाएगा टू एस अपॉन में टी स्क्वायर। बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, A is equal to two S by T square. याद करो अभी अभी हमने आपको बताया था, ये देखो ये नोट है, नोट में पहला पॉइंट मैंने आपको बताया था कि acceleration is equal to V by T होगा, कब? जब u is equal to zero. फिर मैंने बताया आपको दूसरी चीज, a is equal to minus U by T होगा, कब? जब v is equal to zero. अरे सही है कि नहीं यार? जी एकदम सही है सर। फिर मैंने अभी आपको बताया कि a is equal to होगा two S by T square when u is equal to zero. तो अब देखो ध्यान से, तीसरे वाले को और पहले वाले को, अरे ध्यान से देखो, मैं प्योर न्यूमेरिकल बता रहा हूं, न्यूमेरिकल की जान निकाल करके निकाल, सही है कि नहीं अपने को समझना है। हाँ वही वाली बात है, चलो सही है भाई, खून उन नहीं करेंगे हम लोग, टेंशन ना लें आप। U is equal to zero मतलब इनिशियल, इनिशियली बॉडी कैसे था? रेस्ट में। इनिशियली बॉडी कैसे था? रेस्ट में। तो पहले तीसरे को देखो, इनिशियली बॉडी कैसे था? रेस्ट में था। तो अगर वेलोसिटी दी है फाइनल वेलोसिटी, तो a is equal to v by t करके एक्सेलरेशन निकाल लेंगे। और अगर डिस्प्लेसमेंट दिया है तो हम एक्सेलरेशन कैसे निकाल लेंगे? Two S by T square करके निकाल लेंगे। सपोज अगर मैं आपसे बोलूं a body was initially at rest और वो ए एक्सेलरेशन से फाइव सेकेंड तक चला, ए एक्सेलरेशन से फाइव सेकेंड तक चला और ए से बी पर पहुंचा और दस मीटर का डिस्टेंस कवर किया। कितने का? टेन मीटर का डिस्टेंस कवर किया। अब देखो इस क्वेश्चन में टाइम दिया ही नहीं है, टाइम दिया ही नहीं अपना, तो हम कैसे equation of motion अप्लाई करें? तो वहां पे सोचना पड़ेगा। Sorry time, sorry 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 sorry, यहां पे फाइनल वेलोसिटी दिया ही नहीं है। देखो फाइनल वेलोसिटी v के बारे में कुछ पता ही नहीं है। बोला क्या? रेस्ट में था, रेस्ट से ए एक्सेलरेशन से चला 5 सेकंड तक और 10 मीटर कवर किया, तो ये ए कितना होगा ये पूछ रहा है। तो आपको सीधा करना क्या है, ये थर्ड वाला फॉर्मूला अपना इस्तेमाल करना है। ये जो बादलों में ऐसे बचा हुआ है इसको तुरंत ऐसे बगल में लिखेंगे और कहेंगे sir A is equal to two S होता है, टू एस, एस कितना दिया है 10, और टी का स्क्वायर, टी कितना है सर 5 है, तो 5 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 25, तो 5 5 जा 25, 5 2 जा 10, 2 2 जा 4 बाई 5, कितना 4 बाई 5। इसको करेंगे तो 0.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इसका क्या आ जाएगा, एक्सेलरेशन आएगा। आ जाएगा कि नहीं, जल्दी से बता दो, क्या बात ठीक है, डन किया जाए इस पे, जल्दी बताएं। Anuj Yadav hi, good evening बेटे, एकदम बढ़िया है हम। शुभ केसरवानी सुपर, बिल्कुल सुपर से भी ऊपर जाएगा, टेंशन ना लें आप लोग, बस शेयर करते रहें वीडियो, शेयर करते रहें और बने रहें वीडियो के साथ, और आपको बहुत कुछ अच्छा मिलने वाला है, टेंशन ना लें भाई आप लोग, सही है कि नहीं? ओके सर एकदम सही है, मजा आ गया, सही है, हाँ डन है बात, आगे बढ़े, आगे बढ़िए सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो सर हमने पढ़ा S is equal to U T, एक second, U T plus half A T square, ये तो पढ़ा है सर। एक चीज तो हमने पढ़ा है कि डिस्टेंस इज इक्वल टू बोलता है स्पीड इनटू टाइम, सही है, या डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू होता है, दिमाग से सोचो जो मैं बोल रहा हूं एकदम इस चीज को बसा लो अपने अंदर, डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू होता है वेलोसिटी इनटू टाइम। और सर यहां पे आप डिस्प्लेसमेंट का एक अजीब फार्मूला बता रहे हैं, और यहां डिस्प्लेसमेंट बराबर बोल रहे हैं कि ये सर एवरेज वेलोसिटी, ये देखो क्या, एवरेज वेलोसिटी इनटू टाइम। सर ये एवरेज वेलोसिटी यहां लेके डिस्प्लेसमेंट आप निकाल रहे हो, यहां पे एक्सेलरेशन के बारे में बोले, कुछ समझ में नहीं आ रहा है आपकी बात। एक बात पे चलिए, चाहे ये इस्तेमाल करें हम लोग, चाहे ये इस्तेमाल करें, सही बात है कि नहीं यार? और distance equal to speed upon time, तो इसमें एक्सेलरेशन से कोई लेना देना नहीं, स्केलर क्वांटिटी की बात है तो वो तो छोड़ो। डिस्प्लेसमेंट वाला देखो कंफ्यूजन होता है, हम तो बहुत परेशान रहते थे जब मैं नाइन्थ में पढ़ता था तो मैं तो रो देता था इस सब के बारे में सोच करके, इसलिए मैं पढ़ता ही नहीं था। सही था कि नहीं? हम्म, आ जाओ उसके बाद बहुत कुटाई होती थी, बहुत पीटते थे हमको सब। हमारे साथ इस मामले में बहुत गड़बड़ था, हमको जो पढ़ाते थे बहुत स्ट्रिक्ट थे, बहुत स्ट्रिक्ट, सही है, तो मजबूरी में लगाना पड़ता था। और हम लोग लोगों के साथ स्ट्रिक्ट तो रहते ही नहीं है, सही बात है कि नहीं? इसलिए इतने बढ़िया सुविधा मिल रही है आपको, आप लोग फायदा नहीं उठा रहे हैं, गलत बात, सही बात है कि नहीं? हाँ सर गलत बात तो है, बट क्या करें, हम लोग ऐसे ही हैं। मैं ऐसा क्यों हूं, अभी तक ये सवाल हम लोग के मन में उठता है, सही बात है कि नहीं? यही सोच रहे हो ना? जी सर यही सोच रहे हैं। तो देखो इसको थोड़ा सा मैं इस पे दिखाता हूं आपको। अगर मैं बोलूं if suppose acceleration of the body zero, body में एक्सेलरेशन है ही नहीं, जल्दी से बताओ, if a body have no acceleration, if a body have zero acceleration, what does it means? Zero acceleration का क्या मतलब होता है, जल्दी बताएं सब लोग, जल्दी जल्दी बताएं। अगर एक्सेलरेशन जीरो है, जीरो एक्सेलरेशन है, इसका मतलब क्या है, जल्दी से बताओ। एक फॉर्मूला अभी अभी बताया था, change in velocity is equal to A T. अगर एक्सेलरेशन जीरो होगा तो चेंज इन वेलोसिटी कितना होगा, जीरो इंटू टी, तो चेंज इन वेलोसिटी कितना निकलेगा, जीरो। यानी वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं आएगा, और वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं आएगा तो हमारी वेलोसिटी क्या रहेगी सर, हमारी वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी। क्या रहेगी? कांस्टेंट रहेगी। तो याद रखना, अगर बॉडी में एक्सेलरेशन जीरो है, इसका मतलब वेलोसिटी अपनी कांस्टेंट हो गई। क्या हो गई? वेलोसिटी अपनी कांस्टेंट हो गई। आओ बात को डन करते हैं, वैल्यू पुट करते हैं। वैल्यू पुट किया हमने और s is equal to हमें मिला u t plus half, a की जगह जीरो लिखेंगे और टी स्क्वायर है, तो सर हमें मिल गया s is equal to U T. तो अगर मैंने ये कहा कि acceleration of the body zero है तो s is equal to U T आता है, और सबको पता है s क्या है सर, s तो डिस्प्लेसमेंट है, u क्या है सर, ये तो वेलोसिटी है, इनिशियल वेलोसिटी, और t क्या है, टाइम है।
यानी बॉडी के पास जो इनिशियल वेलोसिटी थी उसी वेलोसिटी से लगातार वो चला जा रहा है, उसकी वेलोसिटी में कोई चेंज नहीं आ रहा है। इसका मतलब बॉडी उसी वेलोसिटी से जा रही थी जो उसके पास कॉन्स्टेंटली थी, यानी कि सॉरी इनिशियली थी, यानी उसी इनिशियल वेलोसिटी से लगातार वो मूव करता है, यानी वो इनिशियल वेलोसिटी चेंज ही नहीं हुई, चेंज ही नहीं हुई। इसका मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी से वो लगातार चलता रहा। तो अगर बॉडी कॉन्स्टेंटली मूव कर रही है तो याद रखना, सॉरी हाँ सही तो है, कॉन्स्टेंटली मूव कर रही है मतलब जीरो एक्सेलरेशन से मूव कर रही है, तो याद रखना आप सीधा सीधा displacement equal to average velocity into time लगा सकते हैं, क्योंकि ये और ये लगाएँ दोनों में सेम चीज आएगी। तो बात समझ में आया कि नहीं? तो displacement is equal to average velocity या वेलोसिटी इंटू टाइम करेंगे, कब करेंगे? जब आपका एक्सेलरेशन क्या दिया रहे, जीरो दिया रहे। बात डन है? जल्दी से बताएँ क्या आपको रिजल्ट समझ में आया? Anuj don't worry, class tenth के लिए बहुत कुछ है और वो आपको समय पे मिल जाएगा, सही है, आप बिल्कुल परेशान ना हो, टेंथ के लिए सारा कुछ है और वो समय पे आपको मिल जाएगा, don't worry. Miss versatile educator, velocity is constant, very good, बस नाम आपका बहुत तगड़ा है। <laughs> चलो डन करते हैं, आगे बढ़ते हैं। सर क्लास एट्थ भी, आ, बिल्कुल बिल्कुल आप लोगों के लिए भी कुछ प्लान है, वो किया जा रहा है और डोंट वरी बहुत जल्द क्लास एट्थ के लिए भी हम लोग कुछ करेंगे, ठीक है। तो बेटे आप पहली बात नाइन्थ के साथ आकर के पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले आपको बधाई हो, आप इस काबिल हो कि आप क्लास नाइन्थ में भी क्लास ले पा रहे हो, तो नो डाउट आप काफी अच्छी मेहनत कर रहे हो और बहुत अच्छी बात है। हम सबको इस बच्चे से सीख लेनी चाहिए कि हमेशा अपनी लिमिट को हमें आगे पुश करना चाहिए, आगे धक्का देना चाहिए हमें खुद को, कोई और दे उससे पहले खुद को आगे बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। और मुझे बहुत अच्छा लगा ये बच्चा रोज क्लास में आता है, एट्थ में है लेकिन नाइन्थ की क्लास करता है, ये एक बहुत बड़ी बात है। क्लियर? तो अगर आप पढ़ने के इच्छुक हैं, पढ़ना चाहते हैं, आप में इंटरेस्ट है, तो आपको वो थ्री इडियट मूवी नहीं है कि सर ज्ञान की गंगा बह रही है जहां से मिले मुद्दे की चीज उठा लो, तो सर वही चीज है, हर जगह चीजें आपको मिल रही है, आप में कैपेबिलिटी है, आप में अगर वो स्ट्रेंथ है तो आप उसको पिक कर लो। क्लियर? वेरी गुड बेटे, आप ऐसे ही बने रहे और नो डाउट आपके लिए हम जरूर, स्पेशली आपके लिए जरूर लेकर के आएंगे एट्थ का, लेकिन जरूर लेकर के आएंगे, वादा रहा।
चलिए तो जल्दी जल्दी वीडियो को शेयर करते रहिए और आई होप आज की क्लास हम लोग को यहीं पे एंड करनी चाहिए। और आज बहुत कुछ हमने पढ़ा है, अच्छे अच्छे रिजल्ट्स हम लोगों ने देख लिए। तो एक बार जल्दी से रिजल्ट हम लोग ध्यान में दे लेते हैं कि हम लोगों ने क्या रिजल्ट देखे। हमने देखे कि sir v is equal to A T होगा, सॉरी एक्सेलरेशन का फॉर्मूला v by T हमने देखा कब, जब u जीरो होगा। A is equal to minus U by T देखा कब, जब v is equal to zero होगा। A is equal to two S by T देखा हमने, two S by T square देखा हमने कब, जब u कितना रहेगा, जीरो रहेगा। तो ये तीनों रिजल्ट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इन तीनों से डायरेक्ट क्वेश्चंस में न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। तो आई होप ये चीज आप याद रखेंगे। आज की क्लास यहीं पे हम एंड करते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम फिर आपसे मिलेंगे बहुत जल्द। और तब तक के लिए सबको बहुत बहुत बधाई हो कि आप लोग इतनी मेहनत कर रहे हो हमारे साथ, और वादा कर रहे हैं आपसे कि आपको इससे भी बढ़िया चीजें बहुत ही जल्द यहाँ पे उपलब्ध कराएंगे। ठीक है, तो जल्दी से इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और जल्दी से जल्दी इस वीडियो को शेयर कर दें और बने रहें Prayag Study के साथ। Thank you very much.